एक नया हीरा 100 करोड़ साल पुराना होता है और एक पुराना 330 करोड़ साल के आसपास। पुराने समय से लेके 1700 के आसपास तक हिंदुस्तान का एक छत्र राज था हीरे के व्यापार पे। हमारा लिटरेचर इसके बारे में क्या बोलता है, हमारे यहां क्या कहानियां हैं इसके बारे में, हम कितना जानते हैं इसके बारे में? हम तो सिर्फ एक Kohinoor को जानते हैं, पर मैं आपके सामने 5 नाम ले रहा हूं, क्या आप इनमें से कोई भी एक को जानते हैं? ऑर्लॉफ, रशिया की महारानी कैथरीन द ग्रेट के राजदंड में लगा हुआ है। ब्लैक ऑर्लॉफ, कहा जाता है कि यह पौंडीचेरी में किसी मंदिर में था। नस्साक डायमंड, जो त्र्यंबकेश्वर में नासिक के पास शिवलिंग पे 1500 से लेके 1817 तक लगा हुआ था और फिर बाहर गया थर्ड एंग्लो मराठा वॉर के बाद। ड्रेसडन ग्रीन डायमंड, दुनिया का इकलौता लार्जेस्ट ग्रीन डायमंड। और फिर शाह डायमंड, यह भी रशिया में ही है। क्या जानते हैं इसके बारे में हम? आइए इस सफर पे चलते हैं, बहुत रोचक होगा, बहुत आनंद आएगा। चलिए चलते हैं। स्वागत है। हीरे की कहानी कहां से शुरू होती है? ये एक जियोलॉजिकल स्टडी है। आज से 20 करोड़ साल पहले एक सुपर कॉन्टिनेंट था गोंडवाना, जिसमें साउथ अमेरिका, जिसमें अफ्रीका, इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ऑस्ट्रेलिया और भी बहुत कुछ था। और फिर वहां पे वॉल्केनिक एक्टिविटी की वजह से वो टूटता है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट फ्लोट करता है एशिया की तरफ और आके एशियन प्लेट को हिट करता है। जहां पे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की प्लेट एशियन सब कॉन्टिनेंट के साथ हिट करती है, वहां पे हिमालय बना। और यह भी समझिए कि डेक्कन के एरिया में, जो थोड़ा सा सेंटर से साउथ की तरफ है India में, वहां पे डेक्कन ट्रैप्स बनते हैं। 5 लाख स्क्वायर किलोमीटर का वॉल्केनिक इरप्शन से बसाल्ट लावा फ्लड करता है उस पूरे एरिया को। महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, 8 स्टेट्स हैं उसमें टोटल। और इस दौरान में जमीन के नीचे के जितने खनिज पदार्थ हैं उस वॉल्केनिक इरप्शन के साथ बाहर आते हैं, हीरे भी उसके साथ आते हैं। आज से 2000 साल पहले और उससे भी पहले सिर्फ India ही एक ऐसी जगह थी जहां पे diamonds मिलते थे। और diamonds हमारे जो थे वो एलुवियल diamonds थे, मतलब रिवर बेड्स पे मिल जाते थे, कहीं ड्राइड रॉक्स के साथ मिल जाते थे। वो इसलिए क्योंकि जिस वक्त वॉल्केनिक इरप्शंस हुई हैं उस वक्त ये सारे diamonds वॉल्केनिक रॉक्स के साथ बाहर आए हैं, और करोड़ों साल की वेदरिंग के बाद जो बारिश और रोशनी और धूप की वजह से होती है, उसकी वजह से diamonds लूज होके पानी के साथ रिवर बेड्स पे आके सेटल कर गए। और जैसे जैसे रिवर ड्राई हुई या रिवर चलती रही, ये डिस्कवर होते रहे। जैसे कि नूरुलैन डायमंड, दरियाए नूर डायमंड, ये दोनों ईरान में है। और द ग्रेट मुगल जो आधे अंडे के बराबर था, कोई 280 कैरेट्स के आसपास। ये माना जाता है कि नादिर शाह के दिल्ली से जाने के बाद द ग्रेट मुगल गायब हो गया। ये रिकॉर्ड है कि ईसा से 200 साल पहले टॉलमी फिलाडेल्फस करके एक इजिप्शियन फराहो थे, उनके प्रोसेशन में इंडियंस आते हैं और अपने साथ पर्ल्स, जेम्स और diamonds लेके आते हैं। ये रिकॉर्डेड है। ईसा के 150 साल बाद रोम के पास एक छोटी सी बच्ची की एक कब्र मिली है जिसमें एक अंगूठी भी मिली है जिसके ऊपर हीरे लगे हुए हैं। रोमन वर्ल्ड में हीरे की अंगूठी एक आम बात थी, पर हिंदुस्तान जहां हीरे मिलते थे वहां कोई अंगूठी मिली? वहां कोई हमें इस प्रकार की ज्वेलरी मिली? अफगानिस्तान में अय खानम करके एक जगह है, वहां पे एक पिंक सफायर की अंगूठी मिली है जो ईसा से 300 साल पुरानी है और उसके दोनों साइड्स के ऊपर दो ऑक्टाहेड्रल diamonds हैं। अभी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फाइंड है। उसके बाद एक इयररिंग का एक छोटा सा टुकड़ा भी मिला है जिसपे बहुत सारे हीरे लगे हुए हैं। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फाइंड है। इसके साथ ही हमें एक रेलिक्वेरी मिली है, बुद्धिस्ट रेलिक्वेरी, जो किसी स्तूप में कहीं होगी, तक्षशिला में। उसमें भी एक डायमंड की हमको एक रिंग मिली है। यह भी एक इंपॉर्टेंट फाइंड है। अब हिंदुस्तान में ज्वेलरी डायमंड की कहां गई, क्यों नहीं है? तो इसके ऊपर जब हम रिसर्च कर रहे थे तो हमने लिटरेचर की तरफ ध्यान दिया। हमने ये पाया कि अर्थशास्त्र में बहुत डिटेल में दिया हुआ है कि एक अच्छा डायमंड कैसा होता है, कहां से सोर्स किया जा सकता है, क्या कलर होता है उसका, क्या शेप होती है उसकी।
गरुड़ पुराण में यह चीज बड़ी साफ-साफ लिखी हुई है कि एक डायमंड जो अच्छा नहीं है या जिसमें कोई फॉल्ट है, उसकी वैल्यू एक अच्छे डायमंड की वन टेंथ होती है। और गरुड़ पुराण में यह भी लिखा हुआ है कि डायमंड एक औरत के लिए अच्छा नहीं है। और फिर इसके अलावा बृहत संहिता है, अगस्त्य संहिता है, दर्शन कुमार चरित्र है, जिसमें यह मेंशन्ड है कि डायमंड का एक ट्रेडर यवन है। यवन या तो ग्रीक या रोमन या एक अरब के लिए इस्तेमाल होते थे। उसके अलावा हमारे पास एक और लिटरेचर है, शिलापद्दिकारम, जो साउथ का है। उसमें कन्नग्गी की स्टोरी है, उसमें हीरे के व्यापार के बारे में, हीरे के बाजार के बारे में, हीरे की टैक्सेशन के ऊपर और बाकी जेम्स के लिए भी ये सारा डिटेल में दिया हुआ है। ये सब एग्जिस्ट करता था। हमारी व्यवस्था, हमारे सोसाइटी एक बहुत ऑर्गेनाइज सोसाइटी थी जो इस व्यापार को और हीरे को अच्छी तरह से डील करना जानती थी। आयुर्वेद में हीरे की भस्म का जिक्र है जो दवाई में इस्तेमाल की जाती है, और हीरे की भस्म बनाना कोई मामूली काम नहीं है। हीरे को रगड़ के उसका पाउडर बनाना या हीरे को किसी और तरीके से उसका पाउडर बनाना, यह अपने आप में एक आर्ट है जो आयुर्वेद के अनुसार हमारे हकीमों ने मास्टर कर ली थी। तंजौर में अगर आप जाते हैं, वहां पे टेम्पल्स के ऊपर इंस्क्रिप्शन है कि क्या-क्या गिफ्ट किया गया था टेम्पल को। राजा की एक इंस्क्रिप्शन में यह भी लिखा हुआ है कि मैंने एक बेल्ट दी है जिसके ऊपर छह सौ सड़सठ, सिक्स सिक्सटी सेवन डायमंड्स लगे हुए हैं। ये कोई हजार साल पुरानी बात है। मार्को पोलो और तिफाशी करके कुछ ट्रैवलर्स हैं जो India में आए थे, उन्होंने ये कहा है कि हमारे यहाँ पे जितने भी उनको इंडियंस मिलते हैं, they are very fond of jewels and gems, और वो ऊपर से नीचे तक जेम्स और ज्वेल्स और डायमंड से लदे होते हैं। और यहां हमको समझना है कि खाना आप कितना भी अच्छा बना लें, अगर परोसना नहीं आता तो खाने का मजा अधूरा हो जाता है। हिंदुस्तान में हीरे की कटिंग और पॉलिशिंग के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था। ये यूरोप में होना शुरू हुआ। यूरोप में उन्होंने मशीन्स बनाई। जब हिंदुस्तान में हीरे को हीरे के खिलाफ रगड़ के पॉलिश की जा रही थी, वहां पे उन्होंने उसके लिए प्रॉपर मशीन बनाई। उस मशीन को पहले इंसान चलाता था, उसके बाद उन्होंने कहा नहीं, इस मशीन को तेज चलना है ताकि अच्छे तरीके से काम हो, तो उन्होंने वाटर पावर का इस्तेमाल करना शुरू किया। थोड़ी देर के बाद उन्होंने घोड़ों का इस्तेमाल करना शुरू किया।
जब वो ये सब कर रहे थे उस वक्त हिंदुस्तान में कटिंग और पॉलिशिंग वैसे ही पुराने रूढ़िवादी तरीके से चल रही थी। एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। 1607 में East India Company के विलियम हॉकिंस जहांगीर के सामने प्रस्तुत होते हैं। जहांगीर उनके सामने एक हीरे के पॉलिश करने वाले को बुलाता है और कहता है कि भाई ये एक हीरा लो और इसको पॉलिश करो, काटो और पॉलिश करो। उसने कहा कि भाई मेरे को आप एक और कोई पुराना हीरा दे दीजिए ताकि मैं हीरे को हीरे के खिलाफ रगड़ के इसकी पॉलिशिंग कर सकूं। जहांगीर हॉकिंस के सामने एक बहुत बड़ा ट्रंक मंगवाते हैं जिसमें ऊपर से नीचे तक हीरे ही हीरे होते हैं, पर उनको उसमें एक भी खराब हीरा नहीं मिलता है। उसी के बाद शाहजहां की भी कहानी है कि उन्होंने रिकॉर्ड किया है शाहजहां नामा में कि बिहार के सूबा का जो गवर्नर था उसने उनके पास 9 अनकट Diamonds भेजे और उनमें से एक डायमंड 380 रत्ती का था, Kohinoor से भी बड़ा। अब जब सारी दुनिया हिंदुस्तान के हीरे के बारे में जानती थी और अंग्रेज हिंदुस्तान में आ चुके थे, डच हिंदुस्तान में आ चुके थे, पोर्चुगीज हिंदुस्तान में आ चुके थे, फ्रेंच हिंदुस्तान में आ चुके थे, तो इनमें आपस में एक होड़ लग गई हीरों के व्यापार के लिए। हम ये जानते हैं कि सूरत में अंग्रेजों ने अपनी फैक्ट्री सेटअप की थी। हमें यह भी आइडिया है कि सूरत में जो फैक्ट्री थी वो पहली फैक्ट्री थी, पर नहीं, पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में थी 1611 में, सूरत से भी पहले। और अंग्रेजों ने वहां वो फैक्ट्री सिर्फ और सिर्फ हीरों के व्यापार के लिए रखी थी। बाद में उन्होंने वहां से हटा के उसको चेन्नई लेके गए, उस टाइम पे मद्रास था। पर यह हमें समझना है कि हीरों के व्यापार के लिए गोवा में पोर्चुगीज बैठे थे, डच मसूलीपट्टनम में थे, अंग्रेज भी मसूलीपट्टनम में थे। और जब हीरा हिंदुस्तान से बाहर जाता था और कट के और पॉलिश होके वापस आता था तो हिंदुस्तानी, ये भी हमारा रिकॉर्ड है कि हमारे खुद के एम्परर्स औरंगजेब, वो एक कटे हुए और एक पॉलिश हुए हुए डायमंड के लिए ज्यादा पैसे देने के लिए तैयार थे बनिस्पत के अनकट डायमंड के। जब राजा पॉलिश Diamonds की तरफ ध्यान देगा और अनकट Diamonds की कोई वैल्यू नहीं होगी तो फिर तकलीफ तो बढ़ेगी ही। उधर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह हुई कि पोर्चुगीज ने ब्राजील में हीरे की खदानें डिस्कवर की। India में हीरे की जो उपज थी वो कोई पचास हजार कैरेट एक साल में थी। ब्राजील में शुरुआत में ही एक लाख कैरेट थी, उसके दूसरे साल तीन लाख कैरेट थी।
इंडियन चैप्टर क्लोज होता है। कुछ और diamonds के नाम भी सुन लीजिए। Sancy diamond, Wittelsbach Graf, the Hope diamond, Indore pears, the Nizam, Hortensia, Florentine. List endless है, इसलिए क्योंकि जब आप हिस्ट्री ऑफ diamonds लिखेंगे तो दुनिया के मशहूर तरीन diamonds जो हैं वो कहीं ना कहीं हिंदुस्तान से ही निकले हुए हैं।